Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. ये मेरे दो cactus के प्लांट्स हैं और ये काफ़ी साल पुराने हैं मेरे, कम से कम 10 से 12 साल पुराने होंगे और इन 10 से 12 सालों में मैंने सिर्फ इन्हें एक बार ही रिपोर्ट किया है। तो ये काफ़ी छोटे-छोटे थे, अब तो ये काफ़ी भर गए हैं। तो आज मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा कि cactus में आपने flowering अच्छी कैसे लेनी है और इनके बर्ड खिलने से लेके फ्लावर खिलने तक की वीडियो। तो ये देखिए, इसमें जैसे ये देख रही हैं आप, जैसे फंगस ही लगी हुई ना, वाइट वाइट ऐसे लग रहा है जैसे कॉटन सा हो। ये कुछ नहीं है, ये फंगस नहीं है, कोई इन्फेक्शन नहीं है। इसकी जो बर्ड की फॉर्मेशन होती है वो ऐसे ही होती है। ये जो वाइट वाइट है ना, इसी से जो है बर्ड निकलती है और उसमें से फूल खिलता है। इसके बीच में भी आपको जो है वाइट वाइट दिख रहा होगा, तो ये इसकी बर्ड की फॉर्मेशन ही ऐसे होती है, ठीक है। और ये वाला जो cactus है, इसमें जो है लाइट पिंक कलर का फ्लावर निकलता है। और एक ये वाला cactus है, इसकी बर्ड तो आपको क्लियर दिख रही होंगी, इसमें कोई ऐसे कॉटन सी फॉर्मेशन नहीं होती है, डायरेक्ट इसमें बर्ड्स बनती हैं, ठीक है। ये देख रही हैं, सारी इसकी बर्ड्स हैं, क्लियर एकदम दिख रही हैं। और एक ही राउंड वाले cactus पे देखिए कितनी कितनी बर्ड्स बनी हुई हैं। और इसमें जो है येलो कलर के flowers आते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं, धूप में इतने ज़्यादा शाइन करते हैं इसके फ्लावर ना। तो मैं आपसे इस वीडियो में ये भी शेयर करूंगा कि आपने जो है cactus में जल्दी से जल्दी और अच्छी से अच्छी flowering लेनी कैसी है। ये तो मेरे काफ़ी साल पुराने हैं तो मुझे तो एक्सपीरियंस है इनका, और इनमें जो है हर साल flowering होती ही होती है, ठीक है, और बहुत अच्छी flowering होती है। तो दोनों में ही मेरे flowering होती हैं और एक दो cactus और हैं, उनमें भी बहुत अच्छी flowering होती है। तो इनमें तो हर साल होनी ही होनी है समर्स में। तो ये देखिए, ये फ्लावर अब खिल भी चुके हैं। ये मैं थोड़ी अपडेटेड वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, ये मैंने बाद में बनाई है जब फ्लावर खिल चुके हैं। तो flowering आपने लेनी कैसी है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट, अ, टिप है जो वो है वाटरिंग। वाटरिंग आपने इन्हें भूल ही जाना है कि वाटरिंग इन्हें करनी भी है या नहीं। ये मेरा एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा आप वाटरिंग करेंगे इनके कलर में भी फ़र्क पड़ेगा और इनमें flowering भी नहीं आ-, होगी अच्छी। हफ्ते में एक बार डाल लें, जितनी ज़्यादा जो है इन्हें वाटरिंग की कमी होगी उतनी ही अच्छी इनमें flowering होगी, ठीक है। ज़्यादा स्ट्रेस में आएंगे, पानी नहीं मिलेगा तो उतनी ही flowering अच्छी होगी। रोज़ वाटरिंग करते रहेंगे तो flowering आपको देखने को भी नहीं मिलेगी इनमें, ठीक है। हफ्ते में एक बार डाल लें अगर ज़्यादा ही गर्मी हो रही है, ठीक है, और बारिश का पानी मिले फिर तो आप पानी देना भूल ही जाएं, क्योंकि रेगिस्तान में होते हैं ये, वहाँ इन्हें जो है बारिश का पानी मिलता है तो वहीं अच्छे से सर्वाइव करते हैं। लेकिन हमने यहाँ पोट में लगाए हैं तो हफ्ते में एक बार थोड़ा सा पानी इनके लिए सफिशिएंट है। और सॉइल, सॉइल मैंने इसकी कैसे बनाई है, जो, अ, येलो वाली सॉइल होती है ना, जो बालू होता है एकदम मोटी वाली सैंड, वो मिलाई है। और गार्डन सॉइल तो मैंने इसमें टेन टू फिफ्टीन परसेंट ही मिलाई होगी बस। और खाद, खाद इनमें मैंने बिल्कुल भी नहीं डाली थी जब मैंने इनकी पॉटिंग सॉइल बनाई थी, ठीक है, कुछ भी नहीं डाला था। हाँ, जैसे लिक्विड खाद होती है वो भी कभी डालता हूँ, ज़्यादा इनमें खाद भी नहीं डालनी है आपने। और ये देखिए ये वाला फूल भी जो है खिल चुका है, जिसमें मैंने कहा था ना जैसे फंगस ही लगती है, और इसका फूल जो है तीन से चार दिन तक ऐसे ही बना रहता है और खिलने में भी ये जो है काफ़ी टाइम लगा लगा देता है। जो येलो वाला मैंने दिखाया था वो तो अब ख़त्म भी हो चुकी है खिल के, लेकिन इसके वजह से मेरी वीडियो लेट हो गई, इसने जो है काफ़ी टाइम लगा दिया। और यहाँ भी कुछ बर्ड्स की फॉर्मेशन हो रही है। और अच्छी flowering लेने के लिए इन्हें फुल डे की सनलाइट चाहिए। ऐसी जगह रख दें जहाँ इन्हें पूरे दिन की धूप मिले। एक्सट्रीम सनलाइट जब इन्हें मिलेगी ना, स्कॉर्च सनलाइट, तभी इनमें अच्छी flowering होगी। बस पानी का ख्याल रखना है और खाद ज़्यादा नहीं डालनी है और फुल सनलाइट में रखना है, तो आपको जो है अच्छी इनमें flowering देखने को मिल सकती है। और सॉइल एकदम सैंडी बनानी है। ये देखिए इसके नीचे कैसे वाइट वाइट लगा हुआ है फंगस ही। तो पहले पहले जब सबसे पहले तो मुझे डर ही लग गया था कि शायद ये ख़राब हो रहा है, लेकिन इसमें बर्ड ही ऐसे बनती है। और दूसरे वाला देखिए इसके साथ वाला, उसमें flowering ख़त्म भी हो चुकी है। तो अगर आपको मेरी ये शेयरिंग अच्छी लगी हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening friends.